हेलो गुड आफ्टरनून बच्चों, welcome to Doubtnut live. तो बच्चों कैसे हैं आप सभी? I am sure कि आप सब हो फिट और हेल्दी और सबने पूरे जोर शोरों से अपनी तैयारी अब कंप्लीट कर ली है, है ना बच्चों? अब तो कंप्लीट ही बोला जाएगा क्योंकि अब आपके एग्ज़ाम लगभग आपके किसी के तो हो चुके हैं, किसी के अभी होने वाले हैं और नहीं हुए तो नेक्स्ट वीक तक तो आप सबके एग्ज़ाम हो ही जाएंगे। तो अब तो ये नहीं कह सकते कि आप अपनी तैयारी शुरू कर दी होगी, अब तो टाइम है कंप्लीट करने का। तो I am sure कि सबने अपनी तैयारी पूरी कर ली होगी। तो इसी तैयारी में देखो हम आज करने वाले हैं अपना लेसन नंबर 19, मतलब हम भी इतनी सारी रिवीजन कर चुके हैं और आज और रिवीजन करेंगे। आज हम करेंगे हमारे दो चैप्टर्स रिवाइज, जिसमें है हमारे chapter number 15 introductions to graph and playing with numbers. ठीक है, तो ये दो चैप्टर्स हम क्या है रिवाइज करने वाले हैं, इंट्रोडक्शन टू ग्राफ और प्लेइंग विद नंबर्स। तो बच्चों शुरुआत करते हैं अपनी class की, और जैसा कि आपको पता ही है हर रोज हम अपनी class की शुरुआत करते हैं क्विज के साथ। तो चलिए देखते हैं कि बच्चों क्विज में फर्स्ट क्वेश्चन क्या है और क्या करेंगे आप उसका आंसर। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों यहाँ से, which of the following are the graphical representation of data. यहाँ से कौन सा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है डेटा की? तो बताइए बार ग्राफ है, पाई चार्ट है, हिस्टोग्राम है या फिर ऑल ऑफ the above की मतलब सारे के सारे। बताइए which of the following are the graphical representation of data. Graphical representation कौन सी है? इसमें आपके पास चार ऑप्शन है, ए है, बी है, सी है और डी है। चारों में से आपको बताना है कि कौन सा है करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is true, कि कौन सा यहाँ से ट्रू है। तो ऑप्शन ए में है the vertical line is called X axis, the horizontal line is called Y axis, the point of intersection of X axis and Y axis is called origin और नन ऑफ these, कि इनमें से कोई नहीं है। तो बताइए कि बच्चों क्या बनेगा यहाँ से करेक्ट ऑप्शन आपका या फिर करेक्ट आंसर कौन सा है। चार ऑप्शन में से आपको बहुत अच्छी तरह देखकर बताना है कि कौन सा है करेक्ट ऑप्शन। चलिए डन, अब इनके आंसर्स देखेंगे। देखो which of the following are the graphical representation of data. तो जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है कि ये चारों की चारों या तीनों की तीनों ही क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। बार ग्राफ से भी हम डाटा शो करते हैं, पाई चार्ट से भी करते हैं और हिस्टोग्राम से भी करते हैं। तो करेक्ट आंसर बच्चों यहाँ से हमारा बनेगा option D, all of the above. और उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is true, कि यहाँ से कौन सा ट्रू है। सबसे पहले है वर्टिकल लाइन, जो वर्टिकल लाइन है क्या उसको हम एक्स एक्सिस बोलते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। तो क्या हॉरिजॉन्टल लाइन को हम वाई एक्सिस बोलते हैं, ये भी रॉन्ग है।
The point of intersection of x axis and y axis is called origin. तो ये हम क्या करेंगे, सही करेंगे, क्योंकि एक्स एक्सिस होता है हमारा हॉरिजॉन्टल और वाई एक्सिस होता है हमारा वर्टिकल। ठीक है, तो वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस का जो पॉइंट है जहां पर दोनों इंटरसेक्ट करते हैं उस पॉइंट को बोलते हैं ओरिजिन। क्या बोलते हैं? ओरिजिन। और यहाँ की जो वैल्यू रहती है ना वो ज़ीरो ज़ीरो होती है, मतलब एक्स भी ज़ीरो होता है यहाँ पर और वाई भी ज़ीरो होता है। तो इसका मतलब यहाँ से करेक्ट ऑप्शन हमारा क्या हुआ बच्चों, ऑप्शन सी हुआ। The point of intersection of x axis and y axis is called origin. ठीक है, चलिए ये हुए दो क्वेश्चंस। अब हम बढ़ते हैं अपने class की तरफ, और उससे पहले आपके लिए एक ज़रूरी अनाउंसमेंट बच्चों, जो क्लास नाइन्थ है, जैसे कि अब आप जो बच्चे हैं वो एट्थ कंप्लीट करके नाइन्थ class में जाएंगे, तो नाइन्थ class में आपके लिए एक नया कोर्स शुरू हो रहा है। ठीक है, एटीन्थ मार्च से आप लोगों का एक वीआईपी कोर्स शुरू होने जा रहा है बच्चों। इस वीआईपी कोर्स में क्या है, देखो स्कूल एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने के लिए ये एक फुल कोर्स है। साथ ही साथ 18 मार्च 2021 से 20 अप्रैल 2022 तक आपका ये कोर्स चलेगा। ठीक है, और इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे, इसमें आपको science, maths, English and social science पढ़ाया जाएगा। ठीक है, चार सब्जेक्ट्स होंगे इसमें आपके कोर्स में। थ्री classes अ डे, मतलब एक दिन में आपकी तीन classes होंगी, एंड सिक्स डेज अ वीक, और वीक के छः दिन आपकी classes लगेंगी। साथ ही साथ homework, notes, slides and test, ये सब आपको मिलेंगे, मतलब होमवर्क मिलेगा, नोट्स मिलेंगे, स्लाइड्स मिलेंगी टीचर्स की बनाई हुई, और आपको टेस्ट मिलेंगे। साथ ही साथ weekly motivation and guidance session होंगे। इसके अलावा रेफरेंस बुक, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैंक, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ठीक है, तो बच्चों इस कोर्स में मतलब क्या बेस्ट चीज़ है या ये कोर्स क्यों बेस्ट है, तो देखो टॉप टीचर्स, मतलब एक्सपीरियंस टीचर्स जिनको कि स्कूल टीचिंग का भी बहुत एक्सपीरियंस है, वो आपको पढ़ाएंगे। साथ ही साथ डाउट क्लियरिंग सेशन होंगे आपके, प्रैक्टिस के लिए आपको नोट्स मिलेंगे, होमवर्क मिलेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस मिलेंगे। साथ ही साथ आपके वीकली टेस्ट होंगे और ताकि आप लोगों की अच्छे से रिवीजन हो सके। फिर more than 700 classes with teachers, slide and daily homework. उसके अलावा गाइडेंस सेशन होंगे, वीकली सेशन जिसमें आपको एग्जाम रिलेटेड न्यूज़ मिलेगी, एग्जाम की स्ट्रेटेजी मिलेगी और एग्जाम रिलेटेड आपके मोटिवेशन आपको मिलेगा। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर ये हैं आपके टीचर्स जो आपको डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे, या आपके फिजिक्स के टीचर, केमिस्ट्री, बायो, maths के टीचर, इंग्लिश टीचर और सोशल साइंस टीचर। तो ये सारे टीचर्स आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे।
तो बच्चों इस कोर्स की जो फीस है वो फीस है यहाँ पर सिक्स थाउजेंड रुपीज़ और ये पूरे वन ईयर का कोर्स है, कंप्लीट कोर्स। और इसमें आपको चार सब्जेक्ट्स मिलेंगे। इसमें आपको maths, साइंस, इंग्लिश और सोशल साइंस मिलेगा, ठीक है। तो आप बच्चों को अगर इस कोर्स के बारे में और जानकारी लेनी है, देखो इतने सारे फ़ायदे तो इस कोर्स के मैंने आपको बता ही दिए हैं कि आपकी इतनी बढ़िया तरीके से रिवीजन होगी, पूरा कोर्स आपका कंप्लीट करवाया जाएगा। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट है आपको तो आप इस नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं, ठीक है। ये फाइव ज़ीरो है जो मेरे पीछे दिखाई दे रहा है, ज़ीरो। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कॉल करके पता कर सकते हैं इस कोर्स के बारे में और जानकारी, या फिर आप कमेंट करके भी पता कर सकते हैं। तो बच्चों हमें ये पता करना कि आप लोगों को ये कोर्स ज्वाइन करना है तो चा, चाहेंगे तो आपकी स्क्रीन पर अभी एक पोल आएगा, उस पोल के थ्रू आप मुझे बताएंगे कि क्या आप ये कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है। तो फटाफट से देखिए अपनी स्क्रीन पर और जल्दी से रिप्लाई करिए और बताइए हमें। चलिए बच्चों ये था इस कोर्स के बारे में, ठीक है, जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि अब कुछ बच्चे तो नाइन्थ class में हो चुके हैं जिनके एग्जाम हो गए हैं और कुछ हो जाएंगे, है ना। तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसा कि आपको पता है कि हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन टू ग्राफ्स और साथ ही साथ प्लेइंग विद नंबर्स। तो सबसे पहले तो ग्राफ के बारे में थोड़ा सा जो हमने अपने प्रीवियस classes में पढ़ा हुआ या जो हम जानते हैं उसको एक बार रिवाइज करते हैं। तो what are the different type of graphical presentation of data की क्या डिफरेंट टाइप की ग्राफिकल प्रेजेंटेशन होती है डेटा की, उसके बारे में जान लेते हैं। तो ग्राफिकल मेथड जो होते हैं ना, वो वैसे डाटा को एक ऑर्गेनाइज वे में क्या करते हैं, हमारे सामने प्रेजेंट करते हैं ताकि हम जो हम हमारी चीज़ है उसको बहुत अच्छे से समझ सकें, या फिर हमारे पास एक नज़र डालते ही हमारे पास वो डाटा जो है उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन क्लियर हो जाए कि वो क्या बताना चाह रहा है। तो बहुत सारे तरीकों से हम डाटा को क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं, या बहुत सारे तरीके हैं। देखो हम पढ़ चुके हैं बार ग्राफ के बारे में, बार ग्राफ के बारे में आप पढ़ चुके हो प्रीवियस classes में, आपने सिक्स्थ में भी पढ़ा है, आपने सेवेंथ में भी पढ़ा है और यहाँ पर भी इस चैप्टर में भी आपने थोड़ा सा पढ़ा है। तो बार ग्राफ क्या होता है, वाइल कंपेयरिंग अमंग कैटेगरीज, जब हम दो चीज़ों या uh, जो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं उनके बीच में कंपैरिजन करते हैं तो जो सबसे अच्छा मेथड होता है वो क्या होता है, बार ग्राफ होता है। तो हमने पढ़ा इसमें डेटा में, ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजिंग डेटा में कि पहले हम क्या कर सकते हैं, बार ग्राफ से उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर हम उसको पाई चार्ट से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये क्या होते हैं इनको भी हम डिटेल में देखेंगे। पहले एक बार नाम देख लेते हैं कि while comparing parts of whole की जब हम बात करते हैं तब हम डाटा को किससे दिखाते हैं, अच्छे से पाई चार्ट से दिखाते हैं। इसके अलावा हमने पढ़ा हिस्टोग्राम के बारे में। हिस्टोग्राम तब हम यूज़ करते हैं जब हमारे पास क्या होता है, कुछ इंटरवल गिवन होता है। जैसे मान लो कि आपकी class है, आपकी class के बच्चों के टेस्ट हुए हैं, तो हमें उनके टेस्ट के मार्क्स के का बनाना है हिस्टोग्राम, तो वहाँ पर हम क्या लेंगे, इंटरवल लेंगे। भाई 50 से 60 के बीच में कितने बच्चों के मार्क्स हैं, 60 टू 70 कितने के हैं, 70 टू 80 कितने बच्चों के हैं। तो जब वो इंटरवल हमें दिया जाए तो हम उसको क्या बोलेंगे, हिस्टोग्राम। उसके अलावा हमने पढ़ा लाइन ग्राफ के बारे में। लाइन ग्राफ क्या होता है, in case of this line graph data changes continuously over a period of time. मतलब कि डाटा क्या है, कॉन्टिन्यूअसली चेंज होता रहता है। तो ये कभी भी क्या है, कोई स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में नहीं बनता लाइन ग्राफ। हमेशा क्या होती है, ऐसी ब्रोकन सी लाइन होती है, है ना, टूटी टूटी लाइन है, कभी ऊपर कभी नीचे कभी किसी तरफ। तो इसमें क्या है, डाटा कॉन्टिन्यूअसली जब चेंज होता रहता है कि कभी सडनली इंक्रीज हो गया, कभी डिक्रीज हो गया। जैसे कि टेम्परेचर का अगर हम बनाएं, मान लो दिन का टेम्परेचर है, हो सकता है कि मॉर्निंग में ठंडा हो, फिर जैसे जैसे सूरज निकले, सन निकले तो टेम्परेचर बढ़ जाए, फिर हो सकता है बारिश आ जाए एकदम डाउन हो जाए, फिर इंक्रीज हो जाए। तो इस तरह से जो डाटा कॉन्टिन्यूसली चेंज होता रहे वो किससे बेटर दिखा सकते हैं हम, लाइन ग्राफ से। और एक है हमारे पास लीनियर ग्राफ। लीनियर ग्राफ में क्या है कि हम डाटा को, इसमें तो क्या था, ये ब्रोकन सी लाइनें थी टूटी टूटी। लाइन ग्राफ, लीनियर ग्राफ में क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में, मतलब अनब्रोकन लाइन की फॉर्म में हम क्या है डाटा को दिखाते हैं। अब ये होते क्या है, ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ इनको नाम से जान लिया और मैंने बता दिया और क्लियर हो गया। अब एक एक करके इसको और बताती हूँ आपको कि क्या होते हैं हमारे पास और क्यों हम डाटा यूज़ करते हैं और ग्राफिकल मेथड इन सब के यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले है introduction to graph. Graph actually क्या है, graphs are the visual representation of data collected, यानी कि जो डाटा कलेक्ट किया गया है उसको विजुअली रिप्रेजेंट करने का तरीका है। और इस तरह से विजुअली रिप्रेजेंट करने से हम उस डाटा को बड़ा क्विकली, ईजिली और क्लियरली समझ सकते हैं। क्या कर सकते हैं हम, बहुत जल्दी से समझ सकते हैं उसको, ईजिली समझ सकते हैं और बहुत क्लियरली समझ सकते हैं। ठीक है, तो ग्राफिक ग्राफ्स क्या है, एक तरह से विजुअल रिप्रेजेंटेशन है। क्या है, विजुअल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है डाटा को, जिससे कि हम जो इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करवाई जा रही है उसको बहुत क्विकली, बहुत इजीली और बहुत क्लियरली समझ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है हमारे पास बच्चों बार ग्राफ। अब बार ग्राफ में जैसा कि आपको पता है ये क्या है, कंपैरिजन है एक तरह से डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के बीच में। बार ग्राफ में हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में। तो यहाँ पर क्या है, ये जो बार है इसका मतलब क्या है कि एक्चुअली ये जो इंफॉर्मेशन है वो रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल शेप के जो ये बार है इनकी फॉर्म में क्या की जाती है, रिप्रेजेंट की जाती है। वैसे ये वर्टिकल बने हुए हैं, लेकिन कभी-कभी आपने ऐसे हॉरिजॉन्टल भी देखे होंगे बार, इस तरह से हॉरिजॉन्टल भी बने हुए। तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है, लेकिन ये होते रेक्टेंगुलर बार है और इनके बीच की स्पेसिंग क्या होती है, स्पेसिंग क्या होती है, इक्वल रहती है। ठीक है, तो ये पैरेलल भी हो सकते हैं, पैरेलल इन द सेंस कि पैरेलल तो ये भी है और ये भी है, दोनों हॉरिजॉन्टल भी हो सकते हैं, वर्टिकल भी हो सकते हैं। जब हम दो या डिफरेंट जो क्वांटिटीज़ हैं उनके बीच में कंपैरिजन करते हैं तो सबसे जो बेटर वे होता है वो क्या रहता है, बार ग्राफ रहता है। ठीक है, ये बार ग्राफ आपने बहुत बनाए हैं पिछले classes में कि मान लो कोई आपके class के बच्चे हैं, वो उनको डिफरेंट डिफरेंट आइसक्रीम के फ्लेवर्स पसंद हैं, तो उसका ग्राफ बनाना कि कितने बच्चों को कौन सा फ्लेवर पसंद है या कितने बच्चों को कौन सा फ्लेवर पसंद है, वो भी हमने बार ग्राफ में किया था। या फिर आपके class के जो मान लो कोई पांच बच्चे हैं उनके स्लीपिंग आवर्स का हमने बार ग्राफ अपनी प्रीवियस classes में बनाया था कि भाई कितने घंटे कौन बच्चा सोता है। ठीक है, तो उस तरह से हम इंफॉर्मेशन को बार के थ्रू बहुत अच्छे से दिखा सकते हैं। उसके बाद सेकंड है बच्चों हमारे पास बार ग्राफ में ही एक और डबल बार ग्राफ। क्या है हमारे पास, डबल बार ग्राफ, जिसमें क्या है टू और मोर ग्राफ बने रहते हैं। ठीक है, तो उसमें क्या है, दो जो क्वांटिटी है उनके बीच में कंपैरिजन किया जाता है। अब जैसे यहाँ पर ही दिखाया हुआ है, यहाँ पर क्या है कि स्टूडेंट्स हैं और उनके मार्क्स हैं, और जो स्टूडेंट्स हैं ना उनके मार्क्स का जो कंपैरिजन है वो कौन-कौन से हैं, क्वार्टरली और हाफ ईयरली के उनके मार्क्स हैं। तो इन दोनों को क्या है बार की फॉर्म में एक साथ लगा दिया गया है, क्वार्टरली और हाफ ईयरली को एक साथ क्या कर दिया गया है, प्रेजेंट किया है। तो अब जैसे यहाँ ग्राफ से देखने से ही हमें पता चल रहा है कि भाई जिसका जो ऊंचा है वो ही क्या है हमें बता रहा है कि हाफ ईयरली में ज़्यादा अच्छा था या फिर क्वार्टरली में। अब देखो अगर हम बात करें जॉन की, तो जॉन जो है उसका रेड जो पोर्शन है वो कम है और ग्रीन ज़्यादा है। ग्रीन का मतलब है क्वार्टरली और रेड का मतलब है हाफ ईयरली। तो इसका मतलब कि हाफ ईयरली में उसकी जो परफॉर्मेंस है या उसके जो मार्क्स हैं वो कम है और क्वार्टरली में ज़्यादा है। साथ ही साथ आव्या जो है उसके क्वार्टरली के कम है, हाफ ईयरली के ज़्यादा है। उसके बाद एनीमा जो है ईमा, उसके थोड़ा सा ही डिफरेंस है, हालांकि क्वार्टरली में कम है और हाफ ईयरली में ज़्यादा है। और लेमा के क्या है, हाफ क्वार्टरली में कम है, हाफ में ज़्यादा है। और जो मैसन है उसने तो एक ही दम से क्या कर दिया है, प्रोग्रेस कर दी है कि पहले इतना कम थे क्वार्टरली में और अब उसके इतने ज़्यादा हो गए हैं, तो उसकी एक अच्छी प्रोग्रेस है। तो इस तरह से जब हम कंपैरिजन करते हैं ना दो क्वांटिटीज़ के बीच में ऐसे डबल बार ग्राफ बना के, तो हमें जो हमारी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए वो और क्लियर वे में होकर आती है। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे मार्क्स का है तो क्लियरली दिख रहा है कि कब किसके ज़्यादा हैं और कब किसके कम हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है हमारे पास पाई चार्ट। पाई चार्ट में हम क्या करते हैं, पाई चार्ट यूज किया जाता है जब पार्ट ऑफ अ होल दिखाना हो, इसको सर्कल की फॉर्म में हम रिप्रेजेंट करते हैं। अब जैसे यहाँ पर फेवरेट कलर दिखा रखा है, तो फेवरेट कलर ये पूरा जो है उसमें से हमें ये पता है कि जो इस सर्कल का 15% है उतनों को ग्रीन पसंद है 15 परसेंट को। 5 परसेंट ऐसे हैं जिनको येलो पसंद है, 35 परसेंट ऐसे हैं जिनको रेड पसंद है और 45 परसेंट ऐसे हैं जिनको ब्लू पसंद है। तो जब हमें पार्ट ऑफ अ होल दिखाना हो कि पूरे का पूरे होल का बताना है कि कितने पार्ट को ग्रीन पसंद है, कितने पार्ट को येलो पसंद है, कितने पार्ट को रेड पसंद है, तब हम क्या बनाते हैं, पाई चार्ट बनाते हैं। ठीक है, यहाँ पर जैसे मान लो आपकी class में हमें मान लो स्पोर्ट्स का बनाना है, अगर हम चार स्पोर्ट्स ले लें या पांच ले लें, कि मान लो हम ले लेते हैं क्रिकेट ले लेते हैं, टेनिस ले लेते हैं, बैडमिंटन ले लेते हैं, हॉकी ले लेते हैं, फुटबॉल ले लेते हैं, तो इन पांच में से कितने बच्चों को क्या पसंद है या कितने परसेंट बच्चों को क्या पसंद है, तो उसके लिए हम पाई चार्ट बना सकते हैं कि हो सकता है फिफ्टी परसेंट बच्चों को क्रिकेट पसंद हो, ट्वेंटी फाइव ऐसे हों जिनको हॉकी अच्छा लगता हो, तो उस तरह का जो डेटा है वो हम पाई चार्ट की फॉर्म में बहुत अच्छे से दिखा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है बच्चों हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम भी वैसे एक तरह से तो क्या है, बार ग्राफ की तरह ही है, इसमें भी क्या बने होते हैं, बार्स बने होते हैं। बस फर्क ये है कि जैसे बार ग्राफ में हमने बार ग्राफ में ऐसे किया था ना कि एक ऐसे वर्टिकल बना हुआ था बार, उसके बाद दूसरा वर्टिकल बार और उनके बीच में क्या था, गैप था। हिस्टोग्राम में क्या होता है, गैप नहीं होता, बल्कि क्या होते हैं, कॉन्टिन्यूअस होते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। जैसे कि हम अगर देखें यहाँ पर तो ये हमारे पास क्या है, एक हिस्टोग्राम है। हिस्टोग्राम में देख रहे हो कि 40 टू 45 है, तो 45 से ही नेक्स्ट शुरू है 50 हो गया, 50 से ही नेक्स्ट शुरू है 55, 55 से ही नेक्स्ट शुरू है 60। तो इसके जो इंटरवल हैं वो क्या है, कॉन्टिन्यूअस होते हैं, उनके बीच में कोई भी गैप नहीं होता। जैसे मान लो आपकी आ, आ, class की बात करें, class के मार्क्स की ही बात कर लेते हैं। अब आप सोचोगे कि बार बार मार्क्स की बात की जा रही है। मान लो आपका 50 मार्क्स का टेस्ट है और जो बच्चे हैं उनके मार्क्स 25 से नीचे तो किसी के नहीं हैं और 25 से शुरू हैं, तो हम 25 से 30 के बीच में देख लेते हैं कितने बच्चों के हैं। फिर उसके बाद 30 से 35 के बीच में कितने बच्चों के हैं, फिर 35 से 40 के बीच में कितने बच्चों के हैं, 40 से 45 के बीच में कितने बच्चों के हैं और 45 से 50 के बीच में कितने बच्चों के। तो यहाँ पर इनके बीच में कोई भी क्या नहीं है, गैप नहीं है, तो ये क्या है, कॉन्टिन्यूअस इंटरवल है। और हम क्या बनाएंगे इससे, हिस्टोग्राम। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि ये जो यहाँ पर ये बना हुआ है ये क्या है, ये ऐसे ऐसे बना हुआ है ना, इसको एक्चुअली बोलते हैं किंक। क्या बोलते हैं इसको, किंक बोलते हैं। किंक का मतलब होता है कि इससे पहले वाला जो डेटा है उसको हमें शो करने की, डेटा इन द सेंस कि जो इंटरवल है उसको हमें शो करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उस इंटरवल में हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, तो उसको यहाँ दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अब जैसे मैंने भी यहाँ पर ये जो नंबर लिए हैं 25 से कम किसी के हैं ही नहीं, 25 से ही स्टार्ट है। तो हम अपना जो ग्राफ बनाना शुरू करेंगे बच्चों वो 25 से ही स्टार्ट करेंगे। हम 0 टू 5, फिर 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 ऐसे नहीं जाएंगे, क्योंकि शुरू में कोई है ही नहीं हमारे पास डाटा, ऐसे बच्चे हैं ही नहीं जिनके कम नंबर हो। तो वो जो इन्फॉर्मेशन है जिसके बीच में हमारे पास कोई भी डाटा नहीं है, वो जो इंटरवल, उसके लिए हम वो उसको ना लिख के उसकी जगह ये लगा देते हैं। इसका मतलब कि इससे प्रीवियस जो भी इंटरवल है उसकी हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो हमारे लिए यहाँ पर यूजफुल है भी नहीं, तो हमने किंक बना दिया एक। और डायरेक्ट हम कहाँ से करना शुरू कर देते हैं, जो हमारा मेन पार्ट है कि हमारा यहाँ पर इंटरवल 40 से स्टार्ट है, 40 ही हमारा मेन पार्ट है, तो 40 से स्टार्ट कर दिया। यहाँ 25 है तो 25 से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, किंक। ये किंक ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन पर भी बन सकता है, वर्टिकल पर भी आ सकता है। मान लो वर्टिकल पे भी हमें नहीं, अ, इंफॉर्मेशन स्टार्टिंग वाले की जरूरत है तो किंक बना के आप नेक्स्ट से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। ये हुआ हिस्टोग्राम। उसके बाद है हमारे पास linear graph. Linear graph, a graph where all the data points can be plotted on a single straight line, ठीक है। एक स्ट्रेट लाइन होती है और सारे जो पॉइंट है उसी पर प्लॉट होते हैं। इस लीनियर ग्राफ के लिए हमें कम से कम दो इन्फॉर्मेशन चाहिए, मतलब दो पॉइंट की ज़रूरत होती है, ठीक है। एक को वैसे इनको वेरिएबल्स बोलते हैं, एक एक्स हो गया एक वाई हो गया, तो इन दो पॉइंट से हम अपनी इन्फॉर्मेशन को शो करते हैं। तो बार ग्राफ पे कैसे इसको प्लॉट करेंगे, मान लो ये पॉइंट हमें दे रखे हैं डब्ल्यू एक्स वाई और जेड, तो अगर ये पॉइंट हमें प्लॉट करने हैं अपने ग्राफ पर तो हम कैसे करेंगे। यहाँ पर हमारे पास बना हुआ है एक ग्राफ, ठीक है। इस ग्राफ में हमने ये पॉइंट शो कर रखे हैं। तो मान लो ये W एक पॉइंट है, इसको आपको शो करना है इस ग्राफ पर, तो आप कैसे शो करेंगे। तो सबसे पहले आप देखेंगे, देखो W है 2 और 6 है, तो ये जो 2 यहाँ पर दे रखा है इसको आप देखेंगे x axis पर, और जो 6 है उसको y axis पर, ठीक है। अब x और y axis क्या होते हैं ये हमें पता भी है। मान लो ये, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ग्राफ बनाते हुए, ये क्या है, x axis की लाइन, और ये जो वर्टिकल है इसको बोलते हैं y axis, ठीक है। तो ये क्या है हमारे पास, y axis है वर्टिकल, और ये है हमारे पास x axis, ठीक है। अब ये इधर वाले पोर्शन क्या है ये अभी आगे डिस्कस करेंगे, ये लाइन का भी आप ध्यान रखेंगे। तो जो फर्स्ट है वो x बता रहा है हमें x axis का पॉइंट, और जो y है, जो सेकंड है वो y axis, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा देखो 2, तो मतलब हमें x axis पर 2 देखना है। देखो ये 0, यहाँ 1 और ये हो गया x axis पर 2।
अब वो कह रहा है सिक्स, तो वाई एक्सिस पर सिक्स ढूंढेंगे हम, ये है वाई एक्सिस पर सिक्स, ठीक है। लेकिन ये हमारे पॉइंट नहीं हुए, ये तो क्या है इनकी देखा है हमने कहाँ पर ये दोनों मिलेंगे, कहाँ पर एक दूसरे से, उसके लिए हमें सिक्स स्टेप चलना पड़ेगा एक्स से दूर, मतलब वाई की तरफ, यानी कि सिक्स स्टेप दूर वाई से और दो स्टेप दूर एक्स से, मतलब दो स्टेप एक्स से दूर चले हैं हम और सिक्स स्टेप हम y, दो स्टेप वाई से दूर चलेंगे और सिक्स स्टेप एक्स से, तब जाके हमारा ये पॉइंट आएगा जिसको हम बोलेंगे टू और सिक्स। उसी तरह सेकंड दिखाने के लिए थ्री और फाइव, तो एक्स एक्सिस पे थ्री यहाँ पर है, वाई एक्सिस पे फाइव यहाँ पर है, तो एक्स से हमें चलना है कितना, फाइव, और यहाँ से चलना है थ्री, तो ये पॉइंट आ गया। या आप ये कर सकते हो कि थ्री और फाइव को मिला दो जहाँ पर ये दोनों मिल रहे हैं, बढ़ाते जाओ जहाँ जाकर मिल जाएंगे वो ही आपका पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। उसी तरह फाइव और थ्री, तो फाइव बच्चों ये और थ्री यहाँ पर, तो फाइव और जाएंगे थ्री तक, ये पॉइंट हो जाएगा हमारा फाइव थ्री। उसी तरह सिक्स और टू, और जब हम इन पॉइंट को हम मिलाएंगे तो हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलती है, इसीलिए इसको बोलते हैं लीनियर ग्राफ। क्या बोलते हैं? लीनियर ग्राफ। और इसमें ये जो दो है एक्स और वाई जिनको हम बोल रहे हैं, ये एक्चुअली क्या है? वेरिएबल। क्या है ये? वेरिएबल। तो इनको वेरिएबल के भी इनके अलग-अलग नाम हैं। क्या है? Depending on how the value of variable change with respect to another, we have two types of variables. एक तो इंडिपेंडेंट और एक डिपेंडेंट वेरिएबल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है उसकी जो वैल्यू है does not change with another quantity, यानी कि जब दूसरे, इंडिपेंडेंट क्या है, जो किसी पे डिपेंड ना करे, तो जब एक की जो वैल्यू है जिसकी हम बात करें अगर वो दूसरी से इंडिपेंडेंट है, मतलब दूसरी पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करती, तो वो इंडिपेंडेंट हो जाएगी। और डिपेंड वाली वो है जो कि दूसरी पर डिपेंड करती है, ठीक है। नाम से ही क्लियर है डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। तो बच्चों एक और एग्जाम्पल लेकर करते हैं इसको। Consider quantity of electricity consumed. Quantity of electricity consume यानी इलेक्ट्रिक बिल की बात करते हैं हम। देखो अगर हम इनका मान लो, अ, ग्राफ बनाना है तो जो इलेक्ट्रिक बिल है उसको तो आपको पता है कि इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम्ड पर वो डिपेंड करेगा। अगर इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम्ड ज़्यादा है तो इलेक्ट्रिक बिल ज़्यादा आएगा, ज़्यादा आएगा ना। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक बिल है वो क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है।
कि अगर इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम ज़्यादा हो गया तो बिल क्या आएगा, ज़्यादा आएगा। तो मतलब एक जो क्वांटिटी है वो दूसरे के चेंज होने से चेंज होगी, फर्क पड़ेगा उस पर। जो दूसरे पे डिपेंड कर रही है तो उसको क्या बोलेंगे, डिपेंडेंट ही बोलेंगे, है ना। तो electric bill however can change with respect to amount of electricity consumed, तो इसको क्या बोलेंगे, डिपेंडेंट। और quantity of electricity consumed does not depend on any other quantity, hence it is independent. मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम्ड है वो बिल पर डिपेंड नहीं करेगी कि बिल ज़्यादा आ रहा है तो इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज्यूम्ड होगी, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो वो क्या है, इंडिपेंडेंट। उसके बाद है नेक्स्ट लाइन ग्राफ। अब लाइन ग्राफ में हमने क्या किया था कि यहाँ पर क्या होता है, सडन चेंजेस होते हैं। तो ये एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में तो बनता नहीं है, बल्कि क्या छोटी-छोटी लाइनों की फॉर्म में होता है, जो क्या नाम है ऐसे ऊपर जाती हुई भी हो सकती हैं, नीचे भी हो सकती हैं, स्ट्रेट भी हो सकती हैं, तो किसी भी उस फॉर्म में हो सकती हैं, क्योंकि वहां पर डेटा क्या हो रहा है, कॉन्टिन्यूअसली चेंज हो रहा है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो मान लो हमने यहाँ पर लिया है एक टेबल ली है हमने यहाँ पर, यहाँ पर ये टाइम गिवन है और नीचे है टेम्परेचर गिवन। क्योंकि टेम्परेचर का हम इसलिए लेते हैं क्योंकि टेम्परेचर में ही सडन इंक्रीज और डिक्रीज देखे जाते हैं कि आप मॉर्निंग में उठते हो तो हो सकता है बहुत ठंडा हो, फिर दोपहर में हो सकता है मौसम ठीक हो जाए, शाम को भी ठंडा हो जाए या रात को और ज़्यादा हो जाए। तो इसीलिए यहाँ पर टाइम के अकॉर्डिंग क्या लिए गए हैं, टेम्परेचर लिए हुए हैं। तो सिक्स ए एम है, जैसे सिक्स ए एम पर जो टेम्परेचर है वो है thirty seven degree, ten A M पर है फोर्टी, टू पी एम पर है थर्टी एट और सिक्स पी एम पर है थर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर। तो अगर हम इसको ग्राफ में दिखाएं, ठीक है, ये है एक ग्राफ, यहाँ पर है हमारा टाइम, ये है सिक्स ए एम, यहाँ टेन, ये है टू, ये है सिक्स, ठीक है, और यहाँ पर वर्टिकल में है हमारे पास टेम्परेचर, वर्टिकल में क्या है हमारे पास, टेम्परेचर है। तो देखो सिक्स पी एम पर टेम्परेचर है थर्टी सेवन डिग्री और टेन ए एम पर सडनली टेम्परेचर क्या हो गया, इंक्रीज हो गया और ये बन गया फोर्टी डिग्री। अब फोर्टी डिग्री है टेन ए एम तो टू पी एम टेम्परेचर क्या हो गया, डाउन होके कितना आ गया थर्टी एट, और सिक्स पी एम पर और डाउन हो गया। तो कभी इंक्रीज हो रहा है कभी डिक्रीज हो रहा है, क्या हो रहा है, कभी इंक्रीज हो रहा है कभी डिक्रीज हो रहा है। तो सडन इंक्रीज और डिक्रीज हो रहे हैं, तो ये डिसकॉन्टिन्यूअस लाइन की फॉर्म में, मतलब कॉन्टिन्यूअस एक स्ट्रेट लाइन नहीं बन रही है, कभी ऊपर कभी नीचे बन रहा है। तो इस तरह के ग्राफ को क्या बोलते हैं, लाइन ग्राफ। तो लीनियर और लाइन में फर्क है। लीनियर क्या होंगे, सारे के सारे पॉइंट एक ही लाइन में रहेंगे, और लाइन ग्राफ में लाइन तो होंगी छोटी-छोटी लेकिन डिसकॉन्टिन्यूअस लाइन होंगी, कोई कंटिन्यू लाइन नहीं होगी, ठीक है। ये हुआ हमारा किसका, लाइन ग्राफ का।
उसके बाद है बच्चों Cartesian plane and coordinate axis. ठीक है, Cartesian plane and coordinate axis में हम क्या करते हैं, Cartesian plane formed by two perpendicular line, दो परपेंडिकुलर लाइन से बनता है हमारा कार्टेशियन प्लेन, और इन परपेंडिकुलर लाइंस को हम क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस। जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसको बोलते हैं एक्स एक्सिस, और जो वर्टिकल लाइन है उसको बोलते हैं वाई एक्सिस। ठीक है, और ये एक्स कोऑर्डिनेट या वाई कोऑर्डिनेट भी इनको बोल देते हैं। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल याद रखना, जो हॉरिजॉन्टल रहेगा वो क्या रहेगा, एक्स एक्सिस, और जो वर्टिकल होगा वो वाई एक्सिस, और इनको कोऑर्डिनेट भी बोल देते हैं। जहां पर ये दोनों मीट करते हैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, उसको बोलते हैं बच्चों ओरिजिन। ठीक है, मान लो मैंने यहाँ ओ लिख दिया तो ये बता रहा है ओरिजिन। इस ओरिजिन पर x भी ज़ीरो है और y भी ज़ीरो, मतलब x y की कोई वैल्यू नहीं है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम ज़ीरो ज़ीरो लिख सकते हैं, मतलब x की वैल्यू भी ज़ीरो और y की वैल्यू भी ज़ीरो रहेगी इसमें। ठीक है, कार्टेशियन प्लेन में। उसके बाद the two coordinate axis help to plot any point on the Cartesian plane, और ये जो है हमारी हेल्प करते हैं किसी भी पॉइंट को प्लॉट करने में, अगर x और y की वैल्यू हमारे पास गिवन है तो। अब आप सोच रहे होंगे कि ये x और y तो इस तरफ है, तो ये बाकी इस, इस तरफ लाइनें ऐसे क्रॉस करके क्यों बनाया गया है। एक्चुअली ये क्या है, x axis है, ये एक हॉरिजॉन्टल जो लाइन है ना, ये x axis है। इसमें ये जो ज़ीरो के इस तरफ जो लाइन है वो पॉजिटिव पार्ट रिप्रेजेंट करती है और इस तरफ जो है वो नेगेटिव, तो हम यहाँ नेगेटिव एक्स एक्सिस लिखते हैं, मतलब कि ज़ीरो से राइट तरफ में एक्स एक्सिस के सारे पॉइंट्स पॉजिटिव होंगे और राइट लेफ्ट साइड में क्या होंगे, नेगेटिव। उसी तरह वाई एक्सिस वर्टिकल लाइन है, तो ज़ीरो के जो ऊपर रहेंगे बच्चों वो सारे पॉजिटिव होंगे और जो नीचे रखेंगे वो क्या होंगे, माइनस एक्स एक्सिस, मतलब सारे पॉइंट क्या होंगे, नेगेटिव रहेंगे। तो इस तरह से जब ये दो लाइनें क्रॉस कर रही हैं एक दूसरे को, तो ये एक तरह से इस पूरे जो ये जो सरफेस है इसके अंडर उसको चार क्वाड्रेंट में डिवाइड कर रही है। कौन से कौन से क्वाड्रेंट में, चार क्वाड्रेंट में कौन सा, ये हो गया फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये हो गया सेकंड क्वाड्रेंट, ये हो जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट और ये हो जाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट। कितने क्वाड्रेंट में कर रहे हैं, चार क्वाड्रेंट में कर रही हैं। ठीक है, तो इन चार क्वाड्रेंट की से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्यों पूछे जाते हैं? क्योंकि यहाँ पर साइन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप सोचोगे कौन सा साइन, चलिए साइन की बात करते हैं। साइन का मतलब है, देखो मैंने कहा कि यहाँ पर सब पॉजिटिव रहता है, यहाँ पर भी क्या है, पॉजिटिव है, ये वाली साइड नेगेटिव और यहाँ सारे नेगेटिव है। तो इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको, आपको ये बताना होता है कि कोई एक पॉइंट दे दिया जाता है और ये बताना होता है कि कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। अब आप कहोगे कि कैसे पता चलेगा कि कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो वो साइन देखकर पता चलेगा।
मान लो आपको कोई एक पॉइंट P गिवन है टू और थ्री, तो हमें ये तो पता है कि यहाँ पे टू जो है वो एक्स एक्सिस को शो कर रहा है, एक्स को, और जो थ्री है वो वाई को। तो अगर ये दोनों क्या हैं, पॉजिटिव हैं, तो वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में रहेंगे, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स भी पॉजिटिव है और वाई भी पॉजिटिव। ये सारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है ना हमारा, तो इसमें क्या है, एक्स भी पॉजिटिव है, वाई भी पॉजिटिव है। तो अगर पी कोई पॉइंट दे रखा है, वैसे टू और थ्री को अगर हम प्लॉट करें ना, तो टू और यहाँ से ये थ्री, तो यहाँ पर ये पॉइंट आएगा कोई टू और थ्री पॉइंट पी, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। अगर हमारे पास ये ग्राफ ना हो तो भी हम पहचानेंगे, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों एक्स और वाई दोनों की वैल्यू क्या होती है, पॉजिटिव होती है। याद रहेगा, पॉजिटिव, दोनों प्लस के होंगे तो वो क्या होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा। ठीक है, सेकंड की बात करें तो ये है बच्चों सेकंड क्वाड्रेंट। ठीक है, सेकंड क्वाड्रेंट में क्या है, y तो है पॉजिटिव, x है नेगेटिव। Y क्या है, पॉजिटिव, x है नेगेटिव। तो जब हम इसके लिखेंगे पॉइंट्स तो हम x को पहले लिखते हैं हमेशा, है ना, तो x रहेगा नेगेटिव और y रहेगा पॉजिटिव। तो अगर आपको कोई ऐसा कोऑर्डिनेट गिवन है, मान लो हमने q गिवन है माइनस टू और थ्री, तो यहाँ से हमें ये पता है कि जो x है वो नेगेटिव है और y जो है वो पॉजिटिव है, तो वो सेकंड क्वाड्रेंट में ही पॉसिबल है, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में x नेगेटिव होता है, y पॉजिटिव होता है। तो ये जो पॉइंट है वो लाई करेगा हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में। ठीक है, किसमें लाई करेगा, सेकंड क्वाड्रेंट में, क्योंकि सेकंड में x नेगेटिव है, y पॉजिटिव। अब हम आते हैं थर्ड क्वाड्रेंट की तरफ। थर्ड क्वाड्रेंट में देखो, ये थर्ड क्वाड्रेंट जो है ये नेगेटिव x और नेगेटिव ही y है ना, नेगेटिव x और नेगेटिव y के ही बीच का है। तो यहाँ पर दोनों ही वैल्यू क्या होंगी, नेगेटिव होंगी। ठीक है, दोनों ही वैल्यू क्या होंगी, नेगेटिव, मतलब x भी नेगेटिव होगा और y भी नेगेटिव होगा। तो अगर आपको कोई पॉइंट दे दिया जाए, मान लो पी क्यू आर ले लेते हैं, माइनस टू और माइनस थ्री, और आपको कहें कि कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, तो ये लाई करेगा थर्ड क्वाड्रेंट में, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों के दोनों क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। ठीक है, एक्स भी नेगेटिव और वाई भी नेगेटिव। उसके बाद बढ़ते हैं हम फोर्थ क्वाड्रेंट की तरफ। ठीक है, फोर्थ क्वाड्रेंट जैसा कि आप देख रहे हैं y, ठीक है, y क्या है, नेगेटिव, और x क्या है यहाँ पर, पॉजिटिव। ठीक है, y क्या है, नेगेटिव और x है पॉजिटिव। तो x वाला हमेशा पहले रहता है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि x लिखा हुआ है, y लिखा हुआ है ना, पहले हमें ऐसे दिखता है कि ये y पहले है तो पहले नेगेटिव लिख देते हैं, बट पहले x का लिखना है जो कि है पॉजिटिव, और फिर y लिखना है जो कि है नेगेटिव।
ये वाला वाई। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव होता है, वाई नेगेटिव। तो अगर आपको कोई पॉइंट गिवन है पी क्यू आर एस, मान लो कोई एक पॉइंट गिवन है जो कि है आपके पास प्लस थ्री और माइनस टू, तो वो लाई करेगा फोर्थ क्वाड्रेंट में। किस में लाई करेगा? फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं आपसे, कोई एक पॉइंट दे दिया जाता है कि बताओ कि कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। अब फर्स्ट और बच्चों थर्ड तो बिल्कुल ईजी है बताने, क्योंकि यहाँ पे दोनों पॉजिटिव हैं, यहाँ दोनों नेगेटिव हैं। अब गड़बड़ आती है सेकंड और फोर्थ में। तो सेकंड और फोर्थ में ध्यान रखना है कि x यहाँ नेगेटिव, y पॉजिटिव, यहाँ y x positive, y negative रहेगा। ठीक है, तो इन क्वाड्रेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये बना हमारा चैप्टर इंट्रोडक्शन टू ग्राफ का। उसके बाद हम देखते हैं कोई एक पॉइंट जो थ्री पॉइंट है एक थ्री कॉमा फोर, उसको क्या करना है, शो करना है। चलो शो कर लेते हैं। ये हो जाएगा एक्स एक्सिस, ये हो जाएगा यहाँ पर वाई एक्सिस। तो थ्री यहाँ पे लेंगे ओरिजिन जीरो, ये हो जाएगा वन टू, यहाँ लिखेंगे थ्री, ये हुआ फोर, यहाँ वन टू थ्री फोर। तो अब थ्री लेना है हमें एक्स एक्सिस पर, ये हो गया एक्स पर, फोर लेना है वाई पर, तो ये हो गया वाई पर, कहाँ मिलेंगे दोनों, ये जो पॉइंट है ये आ जाएगा थ्री फोर। ठीक है, तो ये पॉइंट जो है वो एक्स एक्सिस से फोर दूर है और वाई एक्सिस से थ्री दूर है। ठीक है, तो ये बन जाएगा हमारा पॉइंट। तो ये तो हुआ इंट्रोडक्शन टू ग्राफ। अब फटाफट से चलते हैं नंबर्स पर। प्लेइंग विद नंबर्स में हमारा सबसे पहले है जनरल फॉर्म ऑफ नंबर, कि हम नंबर की जो जनरल फॉर्म है ना वो एक्चुअली क्या है। ये हमने अपनी छोटी classes में बहुत पढ़ा है, लेकिन धीरे धीरे बड़ी class में आते आते भूल जाते हैं उस चीज़ को। क्या, जैसे मान लो एक नंबर है हमारे पास पी क्यू, तो पी क्यू की बजाय मैं इसको एक नंबर लिखती हूँ ट्वेंटी थ्री और इससे बताती हूँ। देखो ट्वेंटी थ्री जब आप छोटी class में थे, मुझे पता नहीं कितना आपको याद है, इस ट्वेंटी थ्री को जो आपकी टीचर थी वो आपको लिखती थी twenty plus three. Twenty plus three क्यों लिखती थी? क्योंकि यहाँ पर जो टू है उसका प्लेस है टेंस और उसकी प्लेस वैल्यू है ट्वेंटी, और यहाँ पे इसका प्लेस है थ्री और इसकी प्लेस वैल्यू है वन। तो इनको प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग क्या कर देते थे, स्प्लिट कर देते थे कि मतलब जो वंस है वो वन से मल्टीप्लाई होगा, जो टेंस प्लेस पर है वो टेन से मल्टीप्लाई होगा, तब दोनों जाकर ऐड होंगे और फिर हमारे पास नंबर बनेगा। ये होता है। तो यहाँ पर पी क्यू हमारे पास एक नंबर है, पी जो क्यू है वो वंस प्लेस पर है तो वन से मल्टीप्लाई हो गया, क्यू जो है टेंस प्लेस पर है तो टेन से मल्टीप्लाई हो गया। जब आप आगे हायर classes में जाओगे ना तो इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे आपके, एट्थ में भी हैं किसी किसी बुक में, जिसमें आपको एक नंबर बनाना है और फिर रिवर्स कर देना है, फिर उनके बीच का डिफरेंस आपके पास कुछ ना कुछ गिवन है और फिर आपको ओरिजिनल नंबर बताने। तो वहाँ पर ये चीज़ बड़ी हेल्प करती है।
ठीक है, क्या करते हैं कि जो टेंस वाला है उसको टेन से मल्टीप्लाई, जो वंस प्लेस पर उसको वन से मल्टीप्लाई करके ये होती है नंबर की जनरल फॉर्म टू डिजिट नंबर की। और अगर हम थ्री डिजिट नंबर की बात करें तो थ्री डिजिट में क्योंकि तीन नंबर आ जाते हैं बच्चों, टू में तो क्या हो जाएगा, ए ए बी यहाँ पे दिया हुआ है तो ए टेंस प्लेस पर है टेन से हो गया, बी वंस प्लेस पर है वन से हो गया। थ्री डिजिट की बात करें तो थ्री डिजिट्स में तो तीन नंबर आ गए। जैसे मान लो 231 एक नंबर मैंने लिखा है तो ये है वंस प्लेस पर, ये टेंस प्लेस पर है तो थ्री को टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हंड्रेड प्लेस पर है तो ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो इसको जब हम एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखेंगे तो ये एक्चुअली क्या बनेगा, ये बनेगा 200 प्लस थर्टी प्लस वन और तब ऐड होकर ये 231 बनता है। कि मतलब टू नहीं है खाली, वो 200 है, फिर उसमें 30 ऐड किया है, फिर वन ऐड किया है, तब जाके 231 एक नंबर बना है। ठीक है, तो यहाँ से इन चीज़ों का पता होना ज़रूरी है। जैसे ए बी सी है तो ए वंस प्लेस पर है तो वन से मल्टीप्लाई हो गया, बी टेंस प्लेस पर है तो टेन से मल्टीप्लाई हो गया, और सी हंड्रेड प्लेस पर है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हम नंबर को लिख सकते हैं जनरल फॉर्म में। उसके बाद है हमारे पास आ, कुछ एक दो इसमें चीज़ें दी हुई थी, फनी सी चीज़ें, फनी तो नहीं कहेंगे लेकिन मान लो हमारे पास कोई एक टू डिजिट नंबर है, मान लो हमने लिखा एक two digit number nine twenty nine और इसका रिवर्स कर दिया नाइन्टी टू, नंबर का क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया नाइन्टी टू। तो अगर हम इन दोनों नंबर्स को ऐड कर दें तो इन दोनों को नंबर को ऐड करने से क्या बनेगा, ये बना हमारे पास वन और ये बन जाएगा नाइन और टू इलेवन और वन ट्वेल्व, वन हंड्रेड ट्वेल्व। तो हम इस नंबर को अगर इनके सम से डिवाइड करें, सम है इनका इलेवन, तो इलेवन से अगर डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड होकर क्या बनेगा इलेवन, और डिवाइड करके जब ये इलेवन आया है तो आप देखोगे कि जो दो नंबर हमने लिए थे उन दोनों नंबर का सम जो है वो इलेवन ही है। यानी कि एक अगर हम टू डिजिट नंबर लें और उसको रिवर्स कर दें और उसको ऐड करें उन नंबर्स को, और नंबर्स को ऐड करके उनके डिजिट सम से डिवाइड करें तो जो नंबर आएगा वो उन डिजिट्स का सम ही होगा। ठीक है, क्या है यहाँ पर, अगर एक टू डिजिट नंबर बच्चों हमने लिया है 29, एक उसका रिवर्स ले लिया 92, फिर दोनों को हमने ऐड किया और ऐड करके जो नंबर्स हैं उनके डिजिट सम से, डिजिट है टू और नाइन, दोनों को ऐड किया 11 बना, तो डिजिट सम से अगर हम डिवाइड करेंगे तो जो नंबर आएगा वो भी उनके डिजिट्स का सम ही होगा 11। तो यहाँ पर ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स दिया, फैक्ट दिया हुआ था प्लेइंग विद नंबर में। उसी तरह सब्ट्रैक्शन का भी कर सकते हैं। मान लो हमने एक नंबर लिया 93 दूसरा नंबर इसका रिवर्स ले लिया 39, और इनको अगर हम सब्ट्रैक्ट करें, 93 में से 39 सब्ट्रैक्ट करें तो 54 आएगा, और 54 को इन डिजिट के डिफरेंस से डिवाइड करें, 9 में से 3 माइनस करेंगे तो 6 आएगा, ठीक है। 6 तो जब हम इससे कैंसिल करेंगे कितना आएगा, इसको डिवाइड करेंगे हम 9 से इनके डिजिट के सम से, तो इनको डिवाइड करेंगे तो 6 आएगा, जो कि इनके बीच का डिफरेंस ही है, 9 और 3 के बीच का डिफरेंस ही है। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग सी चीज़ें हैं जो हमारी मतलब प्लेइंग विद नंबर है, तो ऑब्वियसली नंबर से खेलना ही है कि अगर दो डिजिट ली उनका रिवर्स करके सम किया तो उनको जो ऐड करके उनकी डिजिट को अगर हम क्रॉस कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, तो जो आंसर बनेंगे वो उनके डिजिट का सम ही बनेगा। और उसी तरह इनका अगर हमने डिफरेंस लिया, डिफरेंस को अगर हम इसके 5 प्लस 9 से डिवाइड कर देंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, 6 बनेगा, जो एक्चुअल में इनका डिफरेंस ही है, ठीक है। तो इस तरह की कुछ चीज़ें हमारे एग्जाम में तो उतना नहीं पूछी जाती, बट अगर आपको आ जाए तो अच्छी बात है। तो ये था बच्चों हमारा चैप्टर प्लेइंग विद नंबर्स। अब फटाफट से चलते हैं हम कुछ क्विज के क्वेश्चंस की तरफ और देखते हैं क्या है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्विज में। तो चलिए बच्चों देखते हैं क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। The point of intersection of coordinate axis is called. The point of intersection of coordinate axis is called. बताइए क्या बनेगा यहाँ से आंसर, बताइए आपका ऑप्शन क्या रहेगा बच्चों यहाँ से, ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, क्या आपका ऑप्शन बनेगा बताइए जल्दी से। चलें भाई आगे चलें। चलो नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पर dash represent the data that changes continuously over the period of time. Dash represent the data that changes continuously over the period of time. जो पीरियड टाइम के साथ चेंज होता रहता है उसको क्या बोलेंगे, बार ग्राफ बोलेंगे, हिस्टोग्राम बोलेंगे, पाई चार्ट या फिर लाइन ग्राफ। बताइए क्या बनेगा बच्चों यहाँ से आंसर। चलिए बताइए जल्दी से कि ऑप्शन ए रहेगा, बी रहेगा, सी या फिर डी, क्या आपका ऑप्शन रहेगा यहाँ से।
चलिए जल्दी से बताइए, फिर हम देखेंगे इनके आंसर्स। चलिए डन बच्चों, चलें आगे। चलो इसमें हमारा जो फर्स्ट आंसर है, the point of intersection of coordinate axis is called. अभी आपको बताया था कि जहां पर दो एक्सिस मिलते हैं उसको क्या बोलेंगे। मान लो ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस, तो यहाँ पर ओ पॉइंट पर मिलेंगे तो इसको क्या बोलेंगे, ओरिजिन। तो पॉइंट सी हमारा क्या आ जाएगा यहाँ से, करेक्ट ऑप्शन, मतलब ओरिजिन। उसके अलावा dash represent the data that changes continuously over the period of time, मतलब जो कि चेंज होता है टाइम के साथ, वो क्या है, लाइन ग्राफ। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ से करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो बच्चों ये बने हमारे क्विज के क्वेश्चंस, हमने रिवाइज किया अपना introduction of graph and playing with numbers. तो कल की class में जो नेक्स्ट class है उसमें भी हम इंपॉर्टेंट फार्मूलाज करेंगे डिस्कस, और मैं तो चाहूँगी बल्कि हम ऐसे फार्मूला करें जो आपकी नाइन्थ class में भी काम आए। ठीक है, तो हम डिस्कस करेंगे ऐसे चैप्टर जो आगे भी आपके काम आएंगे और एग्जाम के हिसाब से तो हैं ही ज़रूरी। तो मिलेंगे बच्चों अगली class में अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ, फार्मूलाज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।